प्यारे बच्चों, नमस्कार। अपन देख रहे थे त्योहार धीरे धीरे चलते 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 अपन आ गए आखिरी अपने हिंदू कैलेंडर के आखिरी महीने पे, जो कि है फागुन। इससे पूरा दूसरी छमाही जो होती है उसका भी अंत होगा और जो अपना हिंदू कैलेंडर है उसका भी अंत होता है, फागुन माह, है ना? हिंदू कैलेंडर का आखिरी माह, चैत्र पहला माह, फागुन आखिरी माह। जो ग्रेगोरियन कैलेंडर के दो महीने आते हैं इसके करस्पॉन्डिंग वो होते हैं फरवरी और मार्च, ठीक है ना? फरवरी और मार्च। पहले देखते हैं कृष्ण पक्ष। इसमें सबसे पहले कृष्ण पक्ष में जो इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है अपन को महाशिवरात्रि ध्यान रखना है, महाशिवरात्रि, ठीक है? तो महाशिवरात्रि पशु मेला बढ़ता है अपने करौली के अंदर, करौली पशु मेला, महाशिवरात्रि पशु मेला करौली, ठीक है? ये याद रखना, ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। महाशिवरात्रि पशु मेला कहाँ बढ़ता है? करौली बढ़ता है अपने, ठीक है? कब बढ़ता है? अपने फागुन माह में बढ़ता है, फागुन, <coughs> ठीक है? ये फागुन आ रहा है। अब इसमें एक क्लू याद रखना आपको, वो क्लू याद रखना, फंसी याद रखना, फंसी। और फंसी को अपन ऐसे लिखेंगे, फंसी, फंसी माना फंसी, दरवाजे में फंस गई, किचम कांची हो रही से, ठीक है? तो फंसी ऐसे लिखना है। वैसे तो अपन फंसी यूं लिखते हैं, फंसी, है ना, फंसी। लेकिन अभी मेरा वाला वर्जन फंसी का कौन सा है? फशी, फशी, ये वर्जन लिखना अपन को फंसी। तो फैसे तो फागुन होगा, सी से शिवरात्रि होगा। ये काफी क्वेश्चन सीख रहा है क्लू आपका, इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है? तो फ शी फशी, फ से फागुन और शी से शिवरात्रि। तो शिवरात्रि पशु मेला कहाँ हुआ? अभी अपन ने देखा करौली के अंदर। और फशी महाशिवरात्रि पशु मेला कौन से माह में? फागुन में। कहाँ? करौली में। पहली चीज तो ये। फिर अपने महाशिवरात्रि तेरस पे, जो कृष्ण पक्ष की तेरस आती है, उस दिन अपन महाशिवरात्रि का त्यौहार मनाया जाता है। जो शिव जी को सींचा जाता है, है और जो चढ़ाए जाते हैं बेर नारियल खा बेर बेर गाजर खाए जाते हैं वो, तो महाशिवरात्रि। इसको अपन क्या बोलेंगे? त्रयोदशी, तीन और दस, त्रयोदशी। तो ये हो गया शिव जी तेरस, शिव तेरस याद रख लो आप, बेसिक में ऐसे लिख देना इसको शिव तेरस, ठीक है ना, शिव तेरस। और फंसी याद रखना ये अपन को फागुन, शिव तेरस, ठीक है, त्रयोदशी। अब ये शिव तेरस क्या है? शिव तेरस मैंने मैंने तो यहाँ लिख भी रखा है पहले, सारी चीजें आपके लिए पहले से ही है। शिव तेरस, इस दिन हुआ क्या था? पार्वती व शिव का विवाह हुआ था, ठीक है। फिर और अपन क्या देखते हैं कि समुद्र मंथन से निकले कुल चौदह रत्नों में से, समुद्र मंथन में धन्वंतरी जब पढ़ा था तब बताया था अपने धनतेरस पे कि चौदह रत्नों में से प्रथम रत्न विश्व को शिव ने इसी दिन अपने कंठ में रखा था, ठीक है ना, विवाह वाले दिन, है ना, पार्वती और शिव का विवाह और विष भी इसी दिन रखा, ठीक है। ये शिव समुद्र मंथन की कहानी में आपको सारा बता चुका हूँ ऐसे, तो ये शिव तेरस है अपना ये चीज है, ठीक है। फिर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है अपने एग्जाम ओरिएंटेड कि महाशिवरात्रि पर मेले बढ़ते हैं अपने राजस्थान के अंदर, ये मेले हैं यहाँ, ठीक है। तो जैसी मेलों की बात आती है तो आप मेरे को अच्छी तरह जानते हो क्या, कैसे देखते हैं अपन मेलों को? मैप पे देखते हैं। आओ तो मैप पे देखें मेलों को। ये अपने शिवरात्रि से रिलेटेड मेले हैं, ठीक है ना। शिवरात्रि सात जगह ये मेले आएंगे, तो चूंकि ये नीचे की तरफ ज्यादा है तो एक बार मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, है ना, तो आपको अच्छा समझ में ये आएगा। ये लो, दिख रहा है अच्छे से, वेरी गुड।
है ना? तो सत्रह अपन देख लेते हैं, है ना? सत्रह को यहाँ से विभाजन है ना, पहले इनको देखते हैं अपन इधर। सबसे पहले अपन ये बाड़मेर में देखते हैं, बाड़मेर ये अपना है हल्देश्वर, है ना? हल हल दो, हल दे, मतलब किसी चीज समस्या का आप मेरे को हल दो, हल्देश्वर, ठीक है ना? बाड़मेर पीपल दो, हल्देश्वर। फिर है अपने नाथ द्वारा एकलिंग जी राजसमंद। फिर ये अपने भीलवाड़ा के अंदर है हरणी, हरणी किस स्थान पे? सोरत, सोरत जो अपने भीलवाड़ा के अंदर जो त्रिवेणी है, ठीक है ना, ये त्रिवेणी तीन नदियों का यहाँ संगम अपने भीलवाड़ा के अंदर, यहाँ पे ये अपन को देखने को मिलता है महाशिवरात्रि पे मेला, है ना। तो ये सोरत जो है ना, मतलब हरणी, हरणी कहाँ अपने सोरत त्रिवेणी, ठीक है। सोरत जो है ये अपने भीलवाड़ा में बिगोद है, जहाँ त्रिवेणी है, तीन नदियों का संगम है। तीन नदियां कैसे याद रखी, बी एम बी अपन, बी एम बी मिष्ठान भंडार है, बॉम्बे मिष्ठान भंडार, तो बी से बनास है, एम से मेनाल नदी है और बी से बेड़च है, ठीक है ना। इन तीनों बी एम बी बेड़ा, बनास, मेनाल और बेड़च नदियों का संगम होता है अपने बिग सोरत बिगोद में, त्रिवेणी वहां बनती है। तो भीलवाड़ा में ये अपने है हरणी। मतलब इसमें क्या थोड़ा सा दो ध्यान रख लो, ये है ना, एक तो हरणी, हरणी अपने भीलवाड़ा के अंदर अलग स्थान है, तो हरणी भीलवाड़ा के अंदर शिवरात्रि मेला है, और सोरत बिगोद अपने भीलवाड़ा वहां भी शिवरात्रि मेला है। लेकिन सोरत के अंदर क्या है, अपने त्रिवेणी है, बिगोद, सोरत बिगोद, ठीक है। तो भीलवाड़ा में महाशिवरात्रि पर दो जगह मेले बढ़ते हैं, कहने का मतलब ये है, एक तो हरणी है और दूसरा सोरत है, है ना, हरणी और सोरत। तो हरने वाली औरत ऐसे याद रख सकते हैं अपन, तो हरणी और सोरत। तो अभी तीन अपन ने कौन से देखे, हल्देश्वर है ना, हल दो कितना, एक दो मेरे को एक हल, एक लिंग हो गया, एक लिंग, एक से एक लिंग हो गया, और इधर औरत हरणी, <clears throat> तो औरत से तो हो जाएगा क्या, हरणी, मतलब हरणी औरत, तो हरणी से हरणी हो गया, हिरणी औरत यूं समझ लो, तो हिरणी और औरत का हो जाएगा सोरत। तो तीन तो ये हो गए अपने क्या, हल्देश्वर एक लिंग और अपने भीलवाड़ा के अंदर दो, हरणी और सोरत। अब इधर आते हैं अपन, ठीक है, कौन से, सबसे पहले है घुसमेश्वर, अपने सिवाड़ सवाई माधोपुर घुसमेश्वर, then Karauli आई गया महाशिवरात्रि पशु मेला, और तीसरा है अपना सपेऊ धौलपुर, है सेपऊ से प सेपऊ, ठीक है, धौलपुर। ये तीन अपने ये लाइन के अंदर है। तो ये क्लू क्या है इसका, घुमा पशु को प्याऊ पर, प्याऊ सपेऊ में प्याऊ आ रहा है तो प्याऊ, तो घुमाओ पशु को कहां पर, प्याऊ पर, तो घुमा से घुसमेश्वर, पशु शिवरात्रि पशु मेला करौली, और प्याऊ पे सपेऊ धौलपुर। सपेऊ बहुत पूछते हैं, करौली और सपेऊ, ठीक है। तो अपने शिवरात्रि पे अपने पशु मेले अपने देख लिए सात, कहाँ पश्चिम से चालू करें, हल्देश्वर भीलवाड़ा, एक सॉरी बाड़मेर, हल्देश्वर पिपलोद बाड़मेर, देन अपने एकलिंग जी नाथद्वारा, then Harni and Sorath अपने भीलवाड़ा, देन घुसमेश्वर अपने सवाईमाधोपुर, करौली में अपने महाशिवरात्रि पशु मेला, एंड लास्ट अपने सपेऊ धौलपुर के अंदर पशु मेला, है ना। तो ऐसे मैप पे ध्यान रखना है, ऐसे मैप बना लेना है।
हम्म, बता दूँ वापस, अब ये देख लो, इस तरह से मैप रखना है, ठीक है। तो अपन अपने मेन फ़ाइल में चले वापस आगे, मेन फ़ाइल में, इसमें मेन फ़ाइल में वो देखो सारी लिस्ट है अपने मेलों की, महाशिवरात्रि पर मेले तो कैसे कैसे हैं। सबसे पहले अपन ने देखा महाशिवरात्रि पशु मेला करौली में देख लिया, पशु से जो आया था। एकलिंग जी का मेला अपन ने कैलाशपुरी उदयपुर में देख लिया, एकलिंग जी का जो मंदिर अपने वो कैलाशपुरी उदयपुर, वो सॉरी वो उस समय नाथद्वारा बना हुआ है, है ना, थोड़ा सा वो सही करना है। नाथद्वारा के अंदर तो अपने कृष्ण जी का मंदिर है, एकलिंग जी का मंदिर कैलाशपुरी उदयपुर में, थोड़ा सा करेक्शन है। नया जो स्टेचू बना है शिव जी का वो है राजसमंद के अंदर, ठीक है ना, नाथद्वारा। और ये जो एकलिंग जी का मंदिर है अपने मेवाड़ के शासक अपने आप को जो दीवान मानते थे एकलिंग जी का, वो <coughs> है ना, ये थोड़ा सही कर लेना है ना, उस मैप में राजसमंद है उसको उदयपुर कर देना। एकलिंग जी मेला अपने कैलाशपुरी उदयपुर। फिर तीसरा अपन देखते हैं घुष्मेश्वर महादेव अपने सिवाड़, सिवाय माधोपुर, ठीक है। द्वादश ज्योतिर्लिंग में से एक है, द्वादश मतलब दो और दस, टोटल ज्योतिर्लिंग बारह है, उसमें से ये एक है अपने घुष्मेश्वर सिवाड़। Then Haldeshwar Mahadev मंदिर पीपलूद बाड़मेर देखा अपन ने, मारवाड़ का लघु माउंट आबू इसको बोलते हैं। फिर पांच और छह पे अपने सपेऊ महादेव मंदिर धौलपुर में और हरणी महादेव मेला बिको अपने, एक मिनट, हरणी महादेव मेला अपने भीलवाड़ा, ठीक है ना, हरणी महादेव मेला ये भीलवाड़ा। तो सपेऊ धौलपुर, सपेऊ धौलपुर, प्याऊ जो मैंने बताया था, हरणी महादेव मेला भीलवाड़ा, सोरठ त्रिवेणी मेला अपने बिगोद भीलवाड़ा। और त्रिवेणी में तीन नदियां कौन सी है? Banas, Menal and Bedas, B M B Bombay Mishtan Bhandar. समझ गए? तो ये था अपने त्रयोदशी पर शिवरात्रि का सिस्टम। अब आ जाते हैं अपन अमावस्या पंद्रह पे, ठीक है, पंद्रह पे अमावस्या आ गई। तो ये कौन सी है? ये जाम्भो, जाम्भो जी अपने पढ़ा था, जाम्भो जी विष्णु संप्रदाय के प्रवर्तक जाम्भो जी का मेला। तो अपन को जाम्भो जी का मेला याद रखना है कब? फागुन माह में। फजा, फजा क्या याद रखोगे? फिजा नहीं है ये फजा है। तो एक तो फसी याद रखना है और एक फजा याद रखना है, फजा, फजा, जा से आएगा जाम्भो जी, इसलिए फ फागुन और जा, फ जा फजा, ठीक है। फ शी शिवरात्रि, फ जा जाम्भोजी फागुन, ठीक है। फागुन अमावस्या दो बार मेले बढ़ते हैं, क्योंकि फागुन अमावस्या और आश्विन अमावस्या पे ज्यादा फेमस है फागुन है, ठीक है। मुकाम तालवा बीकानेर में। तो वैसे भी अपन जैसे देखें दूसरी जो छमाही है उसका पहला महीना आश्विन है और लास्ट महीना फागुन है, दूसरी छमाही का, ठीक है ना, आश्विन और फागुन। तो एक तो सबसे पहला तो आश्विन में और दूसरा जो मेला है जाम्भोजी का वो अपने कौन से में, फागुन में, ठीक है। तो इस तरह से अपन याद रख सकते हैं। और फंसी तो है ही अपने फजा, फजा, फागुन और जाम्भोजी। इस तरह से ये हो गया अपने पूरा का पूरा क्या कृष्ण पक्ष, किसका? फागुन का, ठीक है। एक ये डाडा, डाडा पंपा राम का मेला अपने गंगानगर में, ठीक है। तो फागुन से रिलेटेड तो क्वेश्चन में था डाडा पंपा है ना, पंपा राम, परंपरा नहीं है, डाडा पंपा राम का मेला गंगानगर में। तो गंगा जी में डांडा रोप दिया एक तरह से, डांडा रोपना अपन देखा माघ पूर्णिमा, ये उसी का ही हिस्सा है।
ठीक है तो ये अपन ने देखा क्या? फागुन माह का कृष्ण पक्ष। अब अपन देखते हैं फागुन माह का शुक्ल पक्ष। ठीक है, सबसे पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट सावा जो है, मेरी भी शादी इसी सावे पे हुई थी। ठीक है ना, यूँ फुलेरा दूज तो दूज आ रही है, पहली बात तो, तो दूज ही हो गई। फुलेरा आ रहा है फागुन फागुन से फुलेरा है ना फिर ऐसा ये जो सांबर वाला फुलेरा इसका कोई लेना देना नहीं है इससे ज़बरदस्ती आप मत लिंक कर देना चीज़ों को। तो फागुन का फुलेरा और दूज का दूज है। तो फुलेरा दूज पहली बात तो है किस महीने में आएगी तो कोई नहीं पूछता फागुन, पूछते हैं फरवरी मार्च क्या, तो ये मार्च महीने के बिल्कुल शुरू का है है ना, फरवरी एंड या मार्च शुरू का, एक चीज ये। दूसरा कि फुलेरा दूज जैसे जो है, मतलब फुलेरा दूज मतलब फुलेरा, इसका क्वेश्चन फुलेरा दूज है ना, सावे से रिलेटेड है, ये एक क्वेश्चन सुमेलित में था शायद वो, ठीक है <coughs> कि जैसे करौली वाला है अपने शिवरात्रि वो पशु मेला है, फुलेरा दूज विवाह का सावा, ऐसे वो सुमेलित में है। तो फुलेरा दूज वेल नोन सावा होता है, ये बहुत फ़ेमस सावा अपना शिवरात्रि के जस्ट बाद जो आता है, होली से पहले शिवरात्रि के बाद, ठीक है। फुलेरा दूज दो दूज दूज पे हो गई शादी, फिर घूमने कहाँ गए अपने रणकपुर पाली गए, रणकपुर के जैन मंदिर अपन ने देखे थे, है कि नहीं है, ऐसे कुंभा ने ध्यान दिया, रणक कुंभा से रणकपुर, ठीक है, धरणक शाह, तो दूज पे शादी हो गई, फिर घूमने कहाँ गए, रणकपुर घूमने गए, ठीक है। तो रणकपुर चतुर्थी अपन को याद रख लेना है। और गए कौन गए, चरणी चेर, है ना, वर वर वधु दोनों गए चरणी चेर, ठीक है। चरणी चेर मेला कहाँ, अपने देशनोक बीकानेर में। और एक है चंद्र प्रभु, चंद्र प्रभु चंद्र चंद्रभागा नहीं है, चंद्र प्रभु पशु मेला, चंद्र प्रभु मेला है ना, मेला पशुओं का नहीं है, सॉरी नॉर्मल है। चंद्र प्रभु मेला अपने तिजारा अलवर के अंदर, चंद्र प्रभु चंद्रभागा जो है, चंद्रभागा तो अपन ने कब देखा था, अपने कार्तिक पूर्णिमा पे देखा था चंद्रभागा अपने झालावाड़। ये है क्या है, चंद्र प्रभु तिजारा, तिजोरी में रख दो चाँद रूपी प्रभु को, तिजारा अलवर, ठीक है। तो अपन ने दो चार और सात में क्या देखा, दो में तो अपन ने देखा शादी का फुलेरा दूज। चतुर्थी पे क्या घूमने गए कौन, कहाँ पे, रणकपुर पाली में। और फिर अपन ने देखा सप्तमी, सप्तमी में क्या गया, चरनी चेर सप्तमी, चरनी चेर सप्तमी कहाँ पे, अपने देशनोक बीकानेर। और चंद्र प्रभु प्रभु में, चंद्र प्रभु मेला अपने चंद्र रूपी प्रभु को किस में रख दे, तिजोरी में रख दे, तिजारा अलवर, समझ गए। फिर इसके बाद आ जाता है अपने अष्टक, आठ आ गया अष्ट, तो हो गया ये होला अष्टक। होली के आठ दिन पहले ये होला अष्टक लगते हैं, आठ दिन के लिए, ठीक है। होली से आठ दिन पूर्व है ना, आठ दिन के लिए, होली से आठ दिन पूर्व आठ दिन के लिए लगते हैं, इसलिए इनको होला अष्टक बोलते हैं, है ना। होला मतलब होली से आठ दिन पूर्व होला अष्टक लग जाते हैं। और कब तक चलते हैं, ये अपने धुलंडी तक चलते हैं होला अष्टक। भाई आठ ही आ गया, आठ और सात पंद्रह हो जाएँगे अपने पूर्णिमा पे होली, होली का दहन, और चैत्र एकम को ये खत्म हो जाता है अष्टक।
ठीक है ना? तो आने वाले जो आठ दिन है वो होली पे ही धुलंडी बजाय खत्म होते हैं। तो होली से आठ दिन पूर्व होलाष्टक लग जाते हैं। होलाष्टक फागुन माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी से शुरू होकर पूर्णिमा होली का दहन तक चलते हैं। ठीक है ना ये होलाष्टक। तो होलाष्टक में देखो एक्चुअली इशू क्या है, जैसे अपन चैत्र पढ़ेंगे ना अपन चैत्र तो धुलंडी के अगले दिन गणगौर पूजन शुरू हो जाता है। तो पहली गणगौर सासरे में पूछती है मतलब अपने ससुराल में नहीं पूछती है, पियर जाके पूछती है, नवविवाहिता। वो क्यों? क्योंकि होलाष्टक लगे रहते हैं, इन होलाष्टकों के अंदर साथ नहीं रहते हैं सास बहू। तो बहू जो है वो पहले ही अपने पियर में होती है है कि नहीं? तो वो सारा कॉन्सेप्ट इसी से, इन होलाष्टक से, से ही से ही थोड़ा बहुत वो रिलेटेड है। लेकिन अभी अपन को थोड़ा सा यहाँ ध्यान रखो, होलाष्टक लगते कम है, वो चैत्र माह में मैंने और बताया हुआ सास बहू वाला तो कॉन्सेप्ट। अभी तो यूँ ध्यान रख लो, अपने होलाष्टक जो है होली से आठ दिन पूर्व लगते हैं और आठ दिन पूर्व लगते हैं। शुरू कब हुआ? अपने फागुन शुक्ल अष्टमी से शुरू होता है और फागुन पूर्णिमा तक चलता है। यह है होलाष्टक। अभी तो इतना ही ध्यान रखो आप, नॉर्मल होलाष्टक। फिर है आंवला एकादशी, ठीक है। एक अपन ने आपको ध्यान हो तो आंवला नम्मी भी पढ़ी थी अपन ने, आंवला नम्मी कहाँ पढ़ी थी अपन ने आंवला नम्मी? आप याद करो, जैसे मैंने बताया था गोपाल डाल आंवला, गोपाल डाल आंवला गोपाल, तो डाला छठ थी, है, फिर गोपाल अष्टमी थी और फिर आंवला नम्मी आई थी वो अपने, कहाँ आई थी बताओ? वेरी गुड, कार्तिक महीने के अंदर आई थी अपने शुक्ल पक्ष में। तो शुक्ल पक्ष में ही नम्मी आई थी, है ना, और शुक्ल पक्ष में अपन देख रहे हैं आंवला एकादशी। लेकिन अब महीना कौन सा आ गया? अब फागुन आ गया महीना। तो फागुन माह के अंदर क्या है? आंवला एकादशी है। आंवला नम्मी कार्तिक में, आंवला एकादशी अपने फागुन में। तो जैसा क्वेश्चन हो उस हिसाब से अपन को आंसर देना है, अपने हिसाब से आंसर नहीं देना, दोनों एक में अपने कर दो, है ना। तो आंवला एकादशी कब है? अपने फागुन माह में। फागुन माह की शुक्ल पक्ष की एकादशी है, इसमें इस, इसे रंग भरी और आंवले की एकादशी भी कहते हैं। स्थिति को आंवले वृक्ष की विशेष पूजा होती है। भाई रंग भरी इसलिए क्योंकि भाई डांडा रुक चुका, होली आने वाली है, चौथे दिन तो होली है ही, होली का दिन और फिर धुलंडी अपने, तो इसलिए रंग भरी। फिर आता है अपने जो बच्चे जन्मते हैं, ठीक है, पहली होली जो आती है तो ढूंढ भेजा जाता है। तो ढूंढ ढूंढ का भेजते हैं अपन फागुन माह में, और किस तिथि को? ग्यारस को। कौन सी? अपने शुक्ल पक्ष की ग्यारस, इसको अपन बोलते हैं ढूंढ ग्यारस, है कि नहीं? तो होलाष्टक के बीच में आ रही है तो ढूंढ ग्यारस। तो ढूंढ ग्यारस पे क्या होता है? ढूंढ होती क्या है? ये क्वेश्चन भी आता है अपने रीति रिवाज में पढ़ेंगे। What is ढूंढ? ढूंढ क्या होती है? बच्चे के जन्म पर ननिहाल पक्ष द्वारा ढूंढ लाई जाती है। क्या मामा जी लेके आते हैं? ठीक है, ननिहाल पक्ष के द्वारा लड़की के ससुराल में लाई जाती है। कहने मतलब लड़की के जो भाई हैं उनकी तरफ से जो नया एक मेहमान आया है अपने उनकी बहन समझ लो, चाहे यूँ समझ लो कि भाई वैसे तो बहन ही होती है ननियाल, भाई भेजता है अपनी बहन को उसके ससुराल में, पियर पक्ष से आते हैं, है ना? तो जो नवविवाहिता है, नवविवाहिता के जो भाई हैं, ठीक है, ये तो नवविवाहिता के जो भाई हैं वो भेजते हैं, ठीक है। तो नवविवाहिता के जैसे शादी के बाद जो पहला बच्चा होता है तो उस बच्चे की ढूंढ पूजन ये होती है, ठीक है। तो उस बच्चे के लिए उपहार भेजे जाते हैं। कौन भेजता है? मामा जी भेजते हैं। मामा जी ननियाल में होते हैं, है ना। तो लड़की के पियर पक्ष से जो आता है संतान के जन्म पे जो उपहार स्वरूप जो कपड़े मिठाई आती है उसको अपन ढूंढ बोलते हैं, ठीक है, संतान के जन्म पे। तो ये संतान का जन्म हुआ और फिर ये जो हो ढूंढ आती है अपने होली से जस्ट पहले, तो ननियाल पक्ष के द्वारा ये ढूंढ भेजी जाती है। तो पूछा ही जाता है कि ढूंढ होती क्या है, तो बच्चे के जन्म पर ननियाल पक्ष द्वारा ढूंढ लाई जाती है। तो ढूंढ में होता है क्या, कपड़े, मिठाई, खिलौने, ये सब होते हैं ढूंढ। भेजता कौन है? ननियाल पक्ष, मतलब मामा जी लेके आते हैं ऐसे, है ना, बच्चे के जन्म पर। ये है, ठीक है। शादी के बाद जैसे बच्चे का जन्म हुआ तो उस खुशी में मामा जी की तरफ से ये उपहार होते हैं अपने भांजे को, सिंपल सी बात होती है, ठीक है। फिर अपन आते हैं ग्यारस, खाटू श्याम जी का मेला सीकर के अंदर ग्यारस पे, कौन सी फागुनी ग्यारस पे अच्छा मेला पड़ता है, ठीक है। तो वहां सब रंग गुलाल उसमें उड़ाते हैं, फाग महोत्सव होता है, ठीक है। फिर आगे अपन होली का दहन के ऊपर, पूर्णिमा पे आ गई होली, क्या आ गई पूर्णिमा पे? पूर्णिमा पे आ गई होली, ठीक है, होली का दहन। इसमें देखो होता क्या है कि बहू बहू जो है अपना पहला होली का दहन कहाँ देखती है? पियर में देखती है, अपने ओरिजिनल घर में, ठीक है। ये होली का दहन पहला कहाँ देखा जाता है? मतलब सास बहू यूं देखते हैं, यूं माना जाता है कि पहली होली मंगलते हुए अगर सास बहू एक साथ देख लेती है पहली होली मंगलते हुए, तो फिर हमेशा उनके रिश्ते में आग लगी रहती है, है ना। तो इसलिए कभी भी नवविवाहिता अपनी पहली होली का दहन ससुराल में अपनी सास के नहीं देखती, अपने पियर में देखती है, ठीक है ना, ये चीज है। अब इसमें क्या है, वो एक वो जो जलने वाला जैसे जो कॉन्सेप्ट है अपन होली का जैसे देखते हैं तो प्रहलाद को अपन बैठाते हैं और फिर प्रहलाद को निकाल लिया जाता है। तो इसमें ये क्या कहानी है? तो इसमें तीन व्यक्ति हैं सीन में, हिरण्यकश्यपु, होलिका और प्रहलाद, ठीक है। तो ध्यान देखो मैंने बता रखा है कि हिरण्यकश्यप, तो इसमें मैं बता देता हूँ, जिससे मैं बताता हूँ, देखो हिरण्यकश्यप ये है, ठीक है, हिरण्यकश्यप, ठीक है, हिरण्यकश्यप, हिरण्यकश्यप की बहन थी जिसका नाम था होलिका, तो एच एल तो होलिका लिख देते हैं, हिरण्यकश्यप ये लिख देते हैं एच के, ठीक है। ये तो भाई है प्लस और ये माइनस, ये इसकी बहन है, ठीक है। हिरण्यकश्यप हो गया, उसकी बहन होगी होलिका। हिरण्यकश्यप का जो लड़का था उसका नाम था प्रहलाद, ठीक है। ये इतना एक फैमिली ट्री आप यूं बना लेना अपने साइड में।
क्या? <clears throat> और हिरण्यकश्यप की जो माँ का नाम था वो था कयादु, कयादु, माइनस कर देता हूँ कयादु, ठीक है। तो हिरण्यकश्यप, हिरण्यकश्यप की बहन होलिका और हिरण्यकश्यप का बेटा जो था वो प्रहलाद था, ठीक है। वैसे तो चार बेटे थे हिरण्यकश्यप के, अहलाद, सुलाद, प्रहलाद और अनुलाद, ठीक है। तो अभी तो प्रहलाद ही ध्यान रख लो अपने हिरण्यकश्यप। अब दिक्कत क्या थी भाई, अपने बेटे को ही कुछ जलने को लिए भेज दिया, तो वो दिक्कत क्या थी सारी वो देखेंगे अपन। लेकिन अभी पहले ये समझना है कि प्रहलाद की होलिका कौन लगती है, ये बुआ जी लगती है। बुआ जी, बुआ जी होगी ना पापा की बहन, तो प्रहलाद के पापा हिरण्यकश्यप और हिरण्यकश्यप की बहन होलिका। तो प्रहलाद की होलिका कौन लगती थी, बुआ जी लगती थी। तो बुआ जी ही एक तरह से भतीजे को गोदी में लेके बैठ गई थी जलने के लिए। अब वो कहानी क्या थी सर, ऐसा क्या बुआ जी को क्या ऐसा बैर था भतीजे से, वो क्या था कि जो हिरण्यकश्यप जो था ये तो भगवान विष्णु जो था उनका एक तरह से यूं बोल सकते हैं कि दुश्मन था, ठीक है ना। ये नहीं चाहता था कि भगवान विष्णु की कोई पूजा करे, कौन, हिरण्यकश्यप। और ये जो प्रहलाद था ये बाप का बिल्कुल एटा था, उल्टा था। उल्टा क्या था कि ये विष्णु का क्या था, ये भक्त था प्रहलाद, विष्णु भक्त बोलते हैं इस प्रहलाद को। तो बाप बेटे में कैसे बने मुझे बताओ, बाप तो जो वो तो विष्णु जी के एंटी है बिल्कुल, और बेटे जी जो है प्रहलाद जी वो विष्णु के बिल्कुल समर्थक है, तो बाप बेटे में बनने का सवाल ही नहीं उठता, ठीक है। तो अब इसलिए फिर नफरत हो गई बेटे, बेटे से पिताजी को, हिरण्यकश्यप को। अब रास्ते से कैसे हटाए, तो ये जो बहन थी हिरण्यकश्यप की होलिका को, होलिका, इसको आशीर्वाद प्राप्त था कि तुम आग में कभी नहीं जलोगी। तो हिरण्यकश्यप ने, हिरण्यकश्यप ने होलिका को ये बोला कि तुम प्रहलाद को गोदी में लेके बैठ जाओ अग्नि के अंदर, तो तुम तो जलोगी नहीं क्योंकि तुम्हें तो बिल्कुल फायर प्रूफ का वरदान है, और प्रहलाद जल जाएगा। और प्रहलाद का जलना इसलिए जरूरी है क्योंकि ये विष्णु का बहुत ज्यादा भक्त है और मुझे बिल्कुल भी विष्णु भक्ति पसंद नहीं है। किसको, मैं कौन, हिरण्यकश्यप। तो अब प्रहलाद, हिरण्यकश्यप ने जैसा आदेश दिया तो होलिका गोदी में लेके बैठ गई प्रहलाद को, है कि नहीं है। लेकिन सब विष्णु भी ऊपर से बैठे बैठे देख रहे थे, तो विष्णु ने वो जब यूं बैठी तो क्योंकि उसकी मंशा गलत थी होलिका की, तो विष्णु जी ने वो जो उसका कवच था फायर प्रूफ का कवर होलिका का, उसको खत्म कर दिया, तो होलिका तो जल जाती है और फिर प्रहलाद बच जाता है, जिसको अपन होली पर प्रतीकात्मक रूप से निकालते हैं, ठीक है। तो होली का फिर एक वो कहानी आपको इलोजी की याद ही है, बा, बात याद ही है, इलोजी की बारात, इलोजी की सवारी अपने बाड़मेर और जालोर, है कि नहीं। तो फिर उनको पता लगता है, तो ऐसे ऐसे वो चीज, वो कहानी अलग है, वो पार्ट बी है पानी का, कहानी का पार्ट ए। तो अपन को ये ध्यान रखना हमें क्या, <coughs> हिरण्यकश्यप, होलिका और प्रहलाद, ये कहानी समझ गए ऐसे। तो टू द पॉइंट कहीं मिलती नहीं है ऐसे। भाई बात ये कि एलर्जी क्या थी, तो मेन बिंदु क्या एलर्जी थी हिरण्यकश्यप को जो प्रहलाद को जलने के लिए, अपने बेटों को जलने के लिए भेज दिया बुआ जी के साथ, और बुआ जी को तो बोला कि नहीं जाना है तुम्हें, नहीं तो, तो अच्छा नहीं होगा ऐसे।
तो हिरण्यकश्यप की आज्ञा से होलिका प्रहलाद के साथ अग्नि में प्रवेश करती है, लेकिन प्रहलाद बच जाता है और होलिका जल जाती है, जबकि होलिका को आग में न जलने का वरदान प्राप्त था। प्रहलाद भक्त की स्मृति के अंदर अपन ये होलिका दहन मनाते हैं। तो इसमें लिख लेना आप हिरण्यकश्यप जो है ना, हिरण्यकश्यप हिरण्यकश्यप भी लिखा रहता है। तो ये तो कौन था? ये तो एंटी विष्णु था, है ना, एंटी विष्णु। और ये जो प्रहलाद जो था ये समर्थक था किसके? विष्णु के। तो इक्वल टू मतलब समर्थक और not equal to मतलब विरोधी। और होलिका को अग्नि में फायर प्रूफ का वरदान था ही, होली अग्नि में नहीं चलोगे, लेकिन उल्टा हो गया देखो। तो इंटेंशन बहुत मायने रखती है, किस इंटेंशन से आप क्या काम कर रहे हो मायने रखती है। ठीक है, ये हो गया। फिर अपन फागुन पूर्णिमा को एक मेला देखते हैं, तिलिस्वा महादेव मेला कहाँ? मांडलगढ़ भीलवाड़ा का। तो मांडलगढ़ में अपन ने शिवरात्रि पे देखा था क्या, अपन ने सोरत में हरणी सोरत, सोरत जो देखा था ना, बिगोद मांडलगढ़ भीलवाड़ा, वो महाशिवरात्रि पे देखा था। और इधर पूर्णिमा अपन देखते हैं तिलिस्वा महादेव मेला, महादेव का मेला है, ठीक है, महादेव शिव जी का मंदिर है, तो तिलिस्वा महादेव मेला अपने मांडलगढ़ भीलवाड़ा के अंदर, होली का पूर्णिमा भी, मतलब फागुन पूर्णिमा होली का भी, ठीक है। तो ऐसे ये शॉर्ट एंड स्वीट था अपने क्या है, क्या चीज फागुन के बारे में, है ना। फिर फागुन के बाद क्या आएंगे, क्या चीज है, ये वो होलिका की पूरी कहानी है जैसे मैंने आपको बताया था। तो एक बार इसको आप पढ़ लेना थोड़ा सा, चीजें वही है उसके अंदर। मेन जो है ना देखो कहानी का वो ये है, नहीं ये वाला भी नहीं है, मैंने इसका एक माइक्रो छोटा सा बनाया था, एक मिनट को, हाँ ये वाला है, मेन ये है। तो इसमें वही है जो मैंने बताया था देखो कि प्रहलाद भक्त विष्णु, ठीक है ना, ये प्रहलाद भक्त विष्णु और हिरण्यकश्यप जो था ये नहीं चाहता था कि भाई कोई विष्णु की कोई पूजा करेगा, ये हिरण्यकश्यप नहीं चाहता पूजा करने, प्रहलाद तो करता ही था। ऐसे ये फिर चिढ़ हो गई। फिर अपन जैसे देखते हैं भाई, अब फिर ये क्या देखो, भगवान नरसिंह रूपी भगवान भगवान नरसिंह रूपी भगवान विष्णु द्वारा हिरण्यकश्यप का वध और हाथ जोड़ते हुए प्रहलाद और कयाधु, ये प्रहलाद है, ये कयाधु है, है ना, हिरण्यकश्यप की जो अपन देखते हैं। एक मिनट, है ना, कयाधु जो है ये कयाधु ये प्रहलाद की माँ है, है ना, हिरण्यकश्यप की वाइफ और प्रहलाद की माँ, है ना। वहां थोड़ा सा डायग्राम गलत बन गया तो हिरण्यकश्यप के बगल में बना लेना, प्रहलाद की माँ बना रहा था तो वो हिरण्यकश्यप के थोड़ा ऊपर चला गया था, वो ऐसा नहीं है। ऐसे मतलब कैसे बनाएंगे अपन, वहाँ जो डायग्राम था कयाधु साइड में बनेगी, मतलब उसी सेम जनरेशन है ना, तो सेम जनरेशन एक साथ ही बनती है। तो हिरण्यकश्यप ये है, होलिका ये है, और कयाधु ये जो है ये वाइफ है। तो ये प्लस तो हिरण्यकश्यप हो गया, माइनस कयाधु हो गई, माइनस मतलब वाइफ, प्लस मतलब मतलब माइनस मतलब फीमेल है वैसे तो, प्लस मतलब मेल है। तो इधर माइनस तो ये हो गई वाइफ, और इधर माइनस किया अपन ने तो ये बहन हो गई, और इन दोनों की जो संतान थी वो हो गई अपने प्रहलाद you plus के रूप में। ऐसे था वो ट्री डायग्राम, मैंने पहले ये किए ऊपर बना दिया था जो गलत था, <coughs> ठीक है। तो तो देख लो, नरसिंह रूपी भगवान विष्णु इस हिरण्यकश्यप का वध कर रहे हैं क्योंकि ये विष्णु का कटु आलोचक था हिरण्यकश्यप, और ये प्रहलाद इधर फिर खुश हुए, ठीक है, पाप का अंत हुआ, और ये प्रहलाद की माँ कयाधु हिरण्यकश्यप की वाइफ, है ना, ऐसे ही है सारा।
फिर एक छोटा सा मैंने कॉन्सेप्ट देखो, यहाँ लिखा हुआ है छप्पनिया का अकाल अठारह सौ निन्यानवे में पड़ा। अब छप्पनिया क्यों बोलते हैं? क्योंकि सत्तावन इसके अंदर जोड़ेंगे तो अठारह सौ निन्यानवे विक्रम संवत है। तो इसे लिखा हुआ है अठारह सौ निन्यानवे विक्रम संवत छप्पनिया का अकाल। और जब अकाल पड़ा है, इसी का प्रभाव स्वरूप ये प्रथम कोऑपरेटिव सोसाइटी राजस्थान में उन्नीस सौ चार में बनी। भारत की पहली कोऑपरेटिव सोसाइटी लॉर्ड कर्जन द्वारा ही बनी गई बिनाए अजमेर में। बिनाए अजमेर में इसलिए क्योंकि बिनाए अजमेर जो था ब्रिटिश प्रांत था, तो ब्रिटिशर्स द्वारा कोई भी नीति लागू करेंगे तो अपने प्रांत में लागू करेंगे ना, रियासत में नहीं जा सकते ऐसा। तो छप्पनिया के अकाल का एक प्रभाव यह था कि 1904 के अंदर फिर अपन देखते हैं कि प्रथम कोऑपरेटिव सोसाइटी बनती है। तो उन्नीस सौ निन्यानवे तो ये वैसे साल है और उन्नीस सौ छप्पन विक्रम संवत है। तो अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी के बाद पाँच साल बाद उन्नीस सौ छियानवे प्रथम कोऑपरेटिव सोसाइटी बनी। तो कि कैसे ग्रास रूट लेवल पे अपन स्थायी समाधान करें अकाल से लड़ने का, इसलिए कोऑपरेटिव सोसाइटी बनी। फिर ये कुछ महोत्सव में अपन ने सारे पढ़ ही लिए हैं, तो एक बार इनकी आप ऐसे वो लिस्ट बना लेना है ना, मैं बता देता हूँ आपको ऐसे कैसे लिस्ट बना लेना। एक से लेके दस नंबर तक तो ये स्क्रीनशॉट है, ग्यारह से लेके ये देख लो, ग्यारह से बीस ये स्क्रीनशॉट है ना, इक्कीस ये हो गया। फिर एक मेलों का और है, ये मैंने सारे बता दिए आपको, लेकिन ये एक जगह नटशेल में है, तो ऐसे कैसे ये टेबुलर आप बना लेना, ठीक है। ये हो गया एक से दस तक, ये देख लो इसमें, फिर ये ठीक है ना, ऐसे ही पूरी फाइल है, ऐसी फाइल ये खत्म होती है। तो ये फेस्टिवल अपने हिंदू फेस्टिवल खत्म होते हैं, फिर अन्य धर्मों के जो होंगे वो और देखते हैं। एक मैं आपको माइक्रो सुपर माइक्रो और बता देता हूँ इसका फागुन का। लाओ एक बार सुपर माइक्रो देख लें। सुपर माइक्रो क्या बोलता है फागुन में, फंसी याद रखना है तो ये तेरस में तो शिव शिवरात्रि तेरस हो गया, ठीक है, और पशु महाशिवरात्रि पशु मेला वो हो ही गया, ठीक है, और जाम्बो मावस ये हो ही गया। फजा से जो याद रखना है, फंसी से तो शिवरात्रि, फजा से जाम्बो जी मावस, ठीक है। और शिवरात्रि पे जो मिले थे हल्देश्वर, अपने एकलिंग उदयपुर, एकलिंग जी का है ना, और फिर अपने हरणी और सोरत भीलवाड़ा के अंदर, घुष्मेश्वर सवाईमाधोपुर, सिवाड़ द्वादश ज्योतिर्लिंग, then Karauli अपने महाशिवरात्रि पशु मेला और then सपेऊ धौलपुर। फिर शुक्ल पक्ष में जो आते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट सावा हो गया अपने दूज में फुलेरा दूज, चतुर्थी में रणकपुर चतुर्थी, सप्तमी में क्या था चरणी चेर, सप्तमी अपने कोलायत बीकानेर, और चंद्र प्रभु सप्तमी अपने तिजारा अलवर। इधर देखते हैं अपन तो बीकानेर इधर और अलवर उधर, दोनों एक्सट्रीम से किनारे पे, ठीक है। फिर अष्टमी पे अपन देखते हैं होला अष्टक, होला अष्टक लग गए, ये होला अष्टक लग गए होली से आठ दिन पूर्व। ग्यारस को अपन ने देखा आंवला ग्यारस, ढूंढ ग्यारस और खाटू ग्यारस, ठीक है ना। तो ये ग्यारस पे तीन दिन है चीज, तो क्या याद कैसे रखेंगे, ढूंढो आंवला खट्टा, ढूंढो से तो ढूंढ, या यूं बोल दो आंवला ढूंढो खट्टा, या खट्टा आंवला ढूंढो, तो खट्टा से तो क्या है खाटू, खाटू श्याम जी ग्यारस, आंवला से क्या है? आंवला से क्या है? आंवला से आंवला एकादशी है और ढूंढ से ढूंढ एकादशी। तो ढूंढ आंवला खट्टा। क्या? ढूंढो आंवला कैसा? खट्टा ढूंढो। ठीक है? क्योंकि वो अपन को कहाँ चढ़ाना है? वो होलिका दहन पे अपने को चढ़ाना है। तो इसलिए आप ढूंढो आंवला खट्टा। तो ढूंढो से ढूंढ ग्यारस खट्टा से ढूंढो से ढूंढ ग्यारस, खट्टा से खाटू और आंवला से आंवला एकादशी। और पूर्णिमा से अपने ये फिर नेक्स्ट आ जाएगा, होली का पूर्णिमा में क्या है? होली का दहन पूर्णिमा और तिलिसवा पुण्यु, तिलिसवा महादेव मेला अपने मांडलगढ़ भीलवाड़ा के अंदर। ये हो गया ये। ऐसे है। समझ गए? ऐसे फिर ये माइक्रो की भी फ़ाइल खत्म होती है यहाँ पेज फाइव ओ फाइव ठीक है? तो देखा इस तरह से आपने देखा कि किस बेहतरीन तरीके से धीरे धीरे अपन ने जाके इन त्योहारों को इतनी ढंग से मतलब अपन ने बिल्कुल चबा चबा के फिनिश किया है। अब कर्तव्य आपका इतना बनता है कि इनको एक बार तसल्ली से आप पढ़ो। फिर जैसे जो मैंने आपको मोबाइल में क्वेश्चन बता रखे हैं, उनको प्लीज़ आप एक बार देखो, फिर टॉपिक वाइज क्वेश्चन अपन डिस्कस करेंगे। इससे पहले क्या है, जैसे कुछ अन्य धर्मों के भी अपन त्यौहार जैसे देखेंगे, जैसे सिख धर्म के हैं, अपने क्रिश्चियन धर्म के, फिर अपने ईसाई धर्म के मतलब सिख, ईसाई मुस्लिम, सिख, ईसाई, मुस्लिम और क्रिश्चियन, चार धर्मों के अपन त्यौहार और देखेंगे। ठीक है तो उनको देखते हैं अपन नेक्स्ट फ़ाइल के अंदर। और अभी आप ऐसा करोगे, अपन जितने भी हिंदू त्यौहार अपन कैलेंडर से देखे हैं हिसाब से, इनकी क्वेश्चन ज़रूर देखो आप। क्वेश्चन देखने पे ही देखो आपको पता लगेगा कि, कि आप किस दिशा में जा रहे हो। मैंने इतना टाइम लगाया पढ़ने पढ़ाने में, आपने इतनी मेहनत लगाई उसको डाइजेस्ट करने में, तो क्वेश्चन देख के देखो तो सही कि यार मैंने जो पढ़ा वो क्या यूजफुल है कि नहीं है, या गुरुजी यूँ ही गोली देते रहे, तो वो तो अपने डीएनए में नहीं है गोली देना, तो है कि नहीं है, देना तो बहुत दूर की बात है, सपने में ही नहीं आता है कि नहीं। तो उसको जैसे एक बार देखो, फिर भी खुद की तसल्ली बहुत जरूरी होती है, है ना। तो देखो, फिर नेक्स्ट फाइल के अंदर अपन अगले त्यौहार अन्य धर्मों के लेते हैं, फिर इनके सार्थक फैक्ट एक साथ ले लेंगे, ठीक है ना। ऐसे करो, जल्दी मिलते हैं अपन, ओके।